हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत इंटरेस्टिंग सी रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ, जिसको हम तवे पर बनाएंगे, वो भी बिना तेल या ज़्यादा मसालों के। आप इस रेसिपी को लंबे सफ़र पे, चाहे फिर घर पर या फिर टिफ़िन के लिए कभी भी बनाकर झटपट तैयार कर सकते हैं। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। आज इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया एक लौकी। लौकी हमने यहाँ पर एकदम कच्ची ली है, पकी हुई लौकी हमें इसमें नहीं लेनी है, नहीं तो पकी हुई लौकी में बीज ज़्यादा होंगे। तो इसका हम पहले छिलका उतार लेंगे इस तरीके से, पतला पतला छिलका उतारना है और एक्स्ट्रा पार्ट हम इसका कर देंगे कट, फिर इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। बीज बिल्कुल भी नहीं थे लौकी में, तो कोशिश कीजिएगा ये कच्ची लौकी ही ले। तो लौकी हमारे यहाँ पर कद्दूकस होकर तैयार हो गई है, हमने इसको ट्रांसफ़र कर दिया है एक मिक्सिंग बाउल में। अब इसमें हल्की से टिंट के लिए हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा अदरक। समर सीज़न है तो थोड़ा डालें, विंटर में बनाएंगे तो आप अदरक थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। डेढ़ चम्मच हमने यहाँ पर लिए है सफ़ेद वाले तिल। तिल डालने से इस नाश्ते में फ्लेवर तो बढ़ेगा ही, साथ में इसकी पौष्टिकता भी बढ़ जाएगी। और ये लिया है यहाँ पर एक कप चावल का आटा। और हाँ, अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप लहसुन भी यहाँ पर ग्रेट कर कर डाल सकते हैं इसी स्टेज पर। तो एक कप चावल का आटा डाल दिया है, उसी मेज़रमेंट से हमने यहाँ पर एक कप भरकर पानी भी डाल दिया है। आप देख लीजिए, अगर आप एक कटोरी चावल का आटा ले रहे हैं तो एक ही कटोरी पानी डालना है। कप से ले रहे हैं तो कप से डाल दीजिए, ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। बस इस तरीके से चमचे से ये जितनी भी हमने अभी चीज़ें इसमें मिलाई हैं, पहले इसको एक बार हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स दे देंगे। हमें इस मिक्सचर को यहाँ पर गाढ़ा ही रखना है, तो ऊपर से डालेंगे हम यहाँ पर हरा धनिया पत्ती और टेस्ट अकॉर्डिंग डालेंगे नमक, एक चौथाई चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच ही डालेंगे हम यहाँ पर ठंडा वाला धनिया पाउडर, साथ में थोड़ा सा आमचूर पाउडर और एक चुटकी लिया यहाँ पर अजवाइन। अजवाइन डाइजेशन में बहुत फ़ायदेमंद है, तो इस नाश्ते में डाले भी ज़रूर और टेस्ट भी ये लाख गुना बढ़ा देगी। सच में बहुत इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, बहुत कम तेल मसालों के साथ बनती है, बहुत कम इंग्रेडिएंट भी लगते हैं और जितने कम सामान से ये रेसिपी बनकर तैयार होती है उसका टेस्ट उससे लाख गुना ज़्यादा है। तो चलिए ये मिक्सचर गाढ़ा सा बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब इसको लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने यहाँ पर चढ़ा दी है एक कढ़ाई, पैन, जो भी हो आपके पास। बिल्कुल थोड़ा सा तेल डालेंगे, यानी कि एक चम्मच, और उसमें इस मिक्सचर को कर देंगे हम इस तरीके से ऐड। अब इसको कम से कम एक या डेढ़ मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हम थोड़ा सा इसका कच्चापन निकाल लेंगे, क्योंकि हमने इसमें चावल का आटा डाला है। तो ये देखिए अच्छे से ये जो मिक्सचर है हमारा आटे की फॉर्म में आ गया और बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। गैस की फ्लेम अब कर देंगे बंद और इसको हमने अब नीचे निकाल लिया है। अब ये बहुत गर्म है तो थोड़ा इसको इतना ठंडा कर लेते हैं कि हम इसको आसानी से छू पाएँ। तो अब ये इतना ठंडा हो गया है तो बस इसको थोड़ा सा हम इकट्ठा कर देंगे इस तरीके से, यानी कि स्मूथ कर देंगे। अब ये फैला फैला था और ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया, आटे की फॉर्म में आ गया। अब इसमें से एक पेड़ा लेंगे, रोटी की जितना पेड़ा लेना है, और इस तरीके से बेलेंगे पूरी की साइज़ में और एक कटोरी लेके इस तरीके से बीच में से कट कर देंगे। ये हमने पूरी की साइज़ की यहाँ पर पूरी निकाल ली है। पूरी नहीं है ये, पर पूरी की साइज़ की ही हमें ये निकाल कर तैयार करनी है। इस तरीके से ही हम सारे आटे में से सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। अब फिर से चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे चढ़ाएंगे हम एक तवा। मैंने यहाँ पर पैन लिया है और बिना तेल के हमें इसको इसके अंदर इस तरीके से सेट कर देना है। एक बार में जितने पीस आए आपके, दो तीन चार, जिस हिसाब से भी आपका तवा या पैन हो उस हिसाब से आप इसमें पीस सेट कर दीजिए। और ऊपर से डाल रहे हैं हम एक या दो बूंद देसी घी। देसी घी अगर आपके पास है तो कोशिश कीजिए देसी घी ही डालें, उसमें नाश्ता बहुत अच्छे से तैयार होता है। नहीं तो आप यहाँ एक दो बूंद कोई भी तेल डाल सकते हैं जो आप यहाँ पर खाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तेल में बनाए, घी में बनाए, पर बनेगा ये बहुत टेस्टी। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको बहुत सारा तेल लग रहा है। और हाँ, अगर आप चाहें तो इसको बिना तेल या बिना घी के भी बना सकते हैं, यानी कि जो हमने एक दो बूंद यूज़ की है वो भी ना करें, आप इसको सीधा नॉन स्टिक में बिना तेल घी के बना सकते हैं। तो देखिए एक साइड से अच्छे से सीख गए थे, कलर पकड़ लिया था। उसके बाद हमने इसको पलटी दे दिया, दूसरी साइड से भी हमने इसको सेक लिया है। तो बताइए अब आप क्या कहेंगे, बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ ये हमारा कम तेल मसालों वाला नाश्ता बनकर रेडी है। और हमें यहाँ पर इस नाश्ते को मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में ही सेकना है। तो दोनों तरफ से ही हमारा अच्छे से सिक गया है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा टेम्पटिंग कलर आया है। तो चलिए आइए इसको कर लेते हैं आप सर्व। आप इसको सॉस, चटनी, दही या फिर ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगेगा। और अगर लंबे सफ़र पर जाना है तो आप इस कम तेल के हेल्दी नाश्ते को एक बार ट्राई कर सकते हैं। इंस्टेंट बन जाता है, कम चीज़ों के साथ बनता है। तो आज की हेल्दी सी रेसिपी आपको अगर पसंद आई हो तो और ऐसी रेसिपीज़ के लिए वीडियो को करें लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.